परिचय। ये मार्बल यानी कंचे हैं। ये कंचे हरे, लाल और नीले रंग के हैं। आओ हर रंग के कंचों को चुनें। पहले हरे रंग के कंचों को गिनते हैं। एक, दो, तीन और चार। हरे रंग वाले चार कंचे हैं। यहाँ लाल रंग वाले कितने कंचे हैं? लाल रंग वाले एक, दो, तीन कंचे हैं। अब बारी है नीले रंग के कंचों की। एक, दो, तीन, चार और पाँच। हमारे पास नीले रंग वाले पाँच कंचे हैं तो हमारे पास हरे रंग वाले हैं चार, लाल रंग के तीन और नीले रंग के पाँच कंचे हैं। आओ सीखें। चीजों को एक समूह में इकट्ठा करना, दी गई कुल चीजों को गिनना और ठीक से रखना। आंकड़े। आओ अब एक टैंक में मौजूद केसरिया रंग की मछलियों को गिनते हैं। ये कितनी हैं? एक, दो, तीन, चार। चार मछलियाँ, यानी आंकड़े हुए चार, यानी केसरिया रंग की मछलियों की संख्या हुई चार। आंकड़ों की परिभाषा। दोस्तों, अब हम जानते हैं कि हम जिन चीजों को गिनते हैं उनकी कुल संख्या को डेटा कहते हैं। आंकड़ों को संभालना। दोस्तों, चलो अब इन किताबों को गिनकर इस बुक शेल्फ में लगाते हैं। यहाँ लाल रंग वाली कितनी किताबें हैं? एक और दो। यहाँ लाल रंग वाली दो किताबें हैं। और नीले रंग की कितनी किताबें हैं? चलो गिनते हैं। एक। यहाँ नीले रंग की सिर्फ एक किताब है। आपको हरे रंग वाली कितनी किताबें दिख रही हैं? एक, दो, तीन। यहाँ हरे रंग वाली तीन किताबें हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह।
अब हमने सभी छह किताबों के आंकड़ों को एक बुक शेल्फ में लगा दिया है। हमने क्या चर्चा की? आंकड़ों का मतलब है किसी संग्रह में मौजूद चीजों की कुल संख्या। आंकड़ों को संभालने का मतलब है आंकड़ों को लगाना। चीजों के समूह से चीजों की कुल संख्या को गिनना और लिखना।